तो भाई आज हम अपनी गाड़ी को धोने वाले हैं। ये जो एक्सेसरी साथ में आई थी इस कार के, पाँच हज़ार रुपये समथिंग लगे थे इन एक्सेसरी के। ये दो ये आई थी, एक मड फ्लैप आए थे, मैटिंग आई थी, इसका बॉडी कवर आया था और साथ में आया था ये किट और एक ये जो साफ़ सफाई करने वाला। तो इसका क्या रिज़ल्ट है और क्या आपको ये साथ में लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, वही इस वीडियो में पूरी बात करेंगे। गाड़ी बिल्कुल गंदी है, बता देता हूँ आपको, इतनी गंदी भाई गाड़ी है। तो इस गाड़ी को हम बिल्कुल साफ़ करेंगे और वो भी इनकी मदद से। तो अब आपको पहले बता देते हैं कि इस किट में क्या क्या आता है। एक तो भाई ये है डैशबोर्ड और टायर पॉलिश, इसमें कुछ पिंक कलर का लिक्विड आता है जो टायर पे लगता है और अंदर जो डैशबोर्ड होता है ब्लैक कलर का उस पर लगता है। एक भाई ये है shampoo, wash and wax shampoo. ये धोने के लिए आपको शैम्पू दिया गया है, कार वॉश दिया गया है, इससे आप इसको साफ़ कर सकते हो। तीसरा है भाई ये, इसको बोलते हैं ग्लास क्लीनर, मतलब जो आपके गाड़ी के कांच है उसको साफ़ करने के ये काम आएगा। तो ये तीन चीज़ें भाई कंपनी की तरफ से साथ में दे के रखी हैं। तीनों चीज़ें आपको साथ में दे के दी जाती है, इस किट के साथ में आती है। जेन्युइन एक्सेसरी है टाटा की, बिल्कुल ओरिजिनल टाटा की है। और ये देखिए इस पर ये पूरा इसका डिटेल भी लिखा हुआ है। तो इसको भाई देखो हमारा बच्चा फिट करके बता रहा है आपको, ऐसे थोड़ी फिट <laughs> ये देखो ऐसे फिट करते हैं, हाँ बस हो गया। इस पे कितना फ़र्क पड़ता है देखिए, कितनी धूल मिट्टी जमी हुई है। अब आपको बता देते हैं भाई, साफ़ तो होता है पर इतना नहीं जितना होना चाहिए। तो कोई विशेष मिट्टी तो आती है भाई, आपको मिट्टी बता देता हूँ मैं। ये देखिए, तो इसका प्रयोग तो भाई मैंने आपको बता दिया कि किस तरीके से इसने गाड़ी को साफ़ किया और बहुत अच्छा लगा मुझे ये, क्योंकि गाड़ी को एकदम नीट एंड क्लीन कर दिया बाहर से। और अब हम बात करते हैं कि भाई इसका जो ग्लास क्लीनर है ना वो कैसा वर्क करता है। तो भाई ये ग्लास ग्लास वैसे अपना एकदम साफ ही है, पर मैं आपको बता दूंगा कि भाई कितना ये क्लियर कर सकता है और मेरे को कितना फ़र्क महसूस हो रहा है। तो हम इसको अप्लाई करते हैं पहले, उसके बाद इस कपड़े से जो मेरे उस पॉलिश के साथ में आया था उससे हम करेंगे साफ।
तो भाई ये ग्लास क्लीनर तो मुझे ठीक ठाक ही लगा, कोई ज़्यादा इफ़ेक्टिव इसका नहीं है, इतना मतलब कोई फ़र्क महसूस नहीं हो रहा है मुझे। आपको वीडियो में नहीं दिख रहा होगा पर मुझे थोड़ा सा यूँ लग रहा है कि इसका कोई ज़्यादा फ़र्क महसूस नहीं हो रहा है। अब बात करते हैं अपन इस चीज़ के बारे में भाई। ये जो पॉलिश मैंने लगाई हुई है ना, ये वो वाली पॉलिश अभी तक चमक रही है जो उस समय लगाई थी मैंने आपको। अगर आपने नहीं देखा है तो मैं आपको लिंक एक बार और दे दूंगा, वो बेस्ट पॉलिश है भाई इसके लिए। तो ये देखिए आप कितने दिन पहले मैंने वो वीडियो अपलोड किया, लगभग छः सात दिन हो गए होंगे। छः सात दिन के बाद भी देखिए चमक आप, ये उस पॉलिश का कमाल है भाई। तो वो तो बेटर है पॉलिश जो मैंने आपको रिकमेंड की थी, उसके अलावा मैं किसी और पॉलिश को मानता ही नहीं हूँ। अब ट्राई करेंगे हम ये टाटा वाली पॉलिश भाई। ये भी लिखा हुआ है देखो, डैशबोर्ड क्लीनर और टायर पॉलिश को एक बार और बता देंगे टायर पे करके। तो अब हम इसको ट्राई करेंगे यहाँ पे। तो भाई इसको हम थोड़ा सा लेते हैं और उसके बाद हम करते हैं इसको। पहले आप देख लीजिए, ये मतलब साफ ही है, यहाँ यहाँ पर साफ नहीं है भाई। तो यहाँ देखते हैं कितना ये क्लीन कर पाता है, क्या उसके मुकाबले ये ज़्यादा अच्छा है ya nhi. तो ये बाहर, तो भाई आपको बाहर भी करके बता देता हूँ, क्योंकि आवाज़ के लिए माफ़ करना भाई, आवाज़ पास में मोटर की चल रही है, कैसा लगता है बाहर। भाई बाहर के प्लास्टिक पार्ट को तो ठीक ठाक इसने साफ़ कर दिया, क्योंकि बाहर का मैला बहुत ज़्यादा था, तो धूल हटाने से पहले ही मैंने इसको लगा दिया, पर ठीक ठाक साफ़ कर लेता है। मैं उतना सेटिस्फाइड नहीं हूँ सच में। अगर मैं टायर को ही डायरेक्ट ही कर लेता हूँ भाई बिना साफ़ किए ही, देखते हैं क्या। हाँ भाई टायर जो है ना, टायर पॉलिश ये रेडी है भाई। इसको आप डैशबोर्ड क्लीनर नहीं कह सकते, ये सच में टायर पॉलिश ही है। हाँ टायर, टायर अच्छी तरीके से साफ़ हो रहा है भाई इससे। टायर, टायर पॉलिश ही है ये। आप समझ लो कि इसको आप टायर पॉलिश के रूप में ले सकते हो। ये टायर पॉलिश है भाई, ये डैशबोर्ड क्लीनर नहीं है। डैशबोर्ड आप देख सकते हो, ये प्लास्टिक एरिया है ना, इसको ठीक ठाक साफ कर दिया, पर टायर को बहुत अच्छी तरीके से चमका देगी ये भाई। और ट्राई कर लेता हूँ मैं। ये देखिए टायर को आपके चमका देगी भाई, ये सच में क्लीन हो रहा है और बहुत अच्छे तरीके से चमक भी रहा है। आप देखो टायर, टायर क्लीनर है ये और टायर पॉलिश ही है। इसको डैशबोर्ड पॉलिश नाम दे दिया गया है, बाकी ये टायर पॉलिश है भाई। तो आपने तीनों का कमाल देख लिया है।
तो भाई मेरे हिसाब से तो इतना तो कोई वो जो पॉलिश है ना भाई, वो ये देख लो, एक तो ये सात दिन पहले किया हुआ चमक रहा है और एक ये अभी किया हुआ है जो बिल्कुल भी शाइनिंग नहीं दे रहा है भाई, सच में शाइनिंग नहीं दे रहा। आप खुद देख लो ना फ़र्क। ये देखिए, ये जो है टाटा वाली पॉलिश है और वो वो वाली पॉलिश है जो मैंने की थी, मैंने आपको रिकमेंड की है, तो उसका तो मुकाबला भाई नहीं कर सकती ये वाली पॉलिश। तो भाई ये तो मतलब ठीक है, इसमें से एक आध प्रोडक्ट ही सही है, जो ये शैम्पू वाला प्रोडक्ट है ना, ये वाला प्रोडक्ट भाई सही है, पर ये आपको तीनों साथ में ही मिलेंगे। अगर एक्सेसरी के साथ में आप लेते हो ना, तो जो साढ़े चार हज़ार वाला किट आता है, जिसमें एक मड फ्लैप, एक आपका बॉडी कवर इस कार का, और ये क्लीनिंग एक्सेसरी, एक जो मैंने आपको जो ब्रश बताया वो वाला, और बस यही आते हैं, बस ये वाले प्रोडक्ट आते हैं आपके इस कार के साथ में अगर आप चार पाँच हज़ार की एक्सेसरी लेते हो तो। तो भाई ये तो कोई मेरे को इतना मतलब उपयोगी नहीं लगे। ठीक है, ये है उपयोगी भाई। ये जो शैम्पू है ना, इससे आपकी गाड़ी का जो बॉडी है ना वो बहुत अच्छी तरीके से साफ़ होती है। ये काम की चीज़ है बस इन तीनों में से। बाकी ग्लास क्लीनर नॉर्मल वर्क करता है, और भाई ये तो काम ही <laughs> ये देख लो आप, एक तो ये मैंने अभी किया है जस्ट, और एक ये किया हुआ सात दिन पहले का, मतलब फ़र्क साफ दिख रहा है। देखो आप, उल्टा जो चमक इस पे थी ना उस पॉलिश के कारण वो भी चली गई भाई। तो नहीं, ये तो मैं आपको रिकमेंड नहीं करूँगा, पर ठीक है आप इसके साथ में ले सकते हो, ठीक ठाक प्रोडक्ट है ये। परंतु जो मैंने पॉलिश आपको बताई थी ना भाई, उस वीडियो का लिंक मैं ऊपर दे रहा हूँ, उस पॉलिश को खरीद सकते हो। वो उस, उस पॉलिश जैसा तो भाई मेरे को प्रोडक्ट मिला ही नहीं आज तक कभी। ये गाड़ी हो गई है पूरी साफ, अब आपको नज़दीक से बताते हैं। एकदम मतलब चकाचक एकदम गाड़ी को कर लिया है मैंने, अंदर से भी बताऊंगा और बाहर से भी, एकदम नीट एंड क्लीन, बिल्कुल कोई भी दाग धब्बा यहाँ पर आपको नहीं दिखेगा। कांच वगैरह ये सब कुछ जो इस गाड़ी के साथ में जो आते हैं ना प्रोडक्ट, जो जेन्युइन एक्सेसरी आती है इस गाड़ी की सफाई की, उससे ही मैंने साफ़ किया है।